नमस्कार, Study Zone में आपका स्वागत है। आज मैं आपको राजस्थान करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चंस कराऊंगी। इसमें आपके जनवरी से लेकर मई तक के क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं। ये टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब राजस्थान की हर परीक्षा में करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो उसके अकॉर्डिंग ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। जल्द ही हमारी और भी वीडियोस आने वाली हैं। हमारी नई वीडियोस की अपडेट पाने के लिए Study Zone को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे दूसरे channel study zone government job को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ने राष्ट्रीय पोषण मिशन एनएनएम का शुभारंभ कहाँ किया? इसमें आपका आंसर होगा राष्ट्रीय पोषण मिशन का शुभारंभ राजस्थान के झुंझुनू में किया गया, जो कि 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान 12 वर्ष से कम उम्र की लड़कियों के बलात्कार के लिए मौत की सजा के लिए विधेयक पास करने वाला देश का कौन सा राज्य बन गया है? इसमें आपका आंसर होगा 12 वर्ष या उससे कम उम्र की लड़कियों के साथ बलात्कार करने वालों के लिए मौत की सजा को मंजूरी देने वाला राजस्थान मध्य प्रदेश के बाद भारत का दूसरा राज्य बन गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ हुआ? इसमें आपका आंसर होगा ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण राजस्थान के पोखरण टेस्ट रेंज में किया गया। ब्रह्मोस एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। यह भारत और रूस के बीच एक संयुक्त उद्यम में विकसित की गई है। इस मिसाइल का नाम भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मोस्कवा नदी के नाम पर रखा गया है। यह एक दो चरण वाली आत्मसंचालित निर्देशित मिसाइल है और इसकी सीमा 290 किलोमीटर है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरसिमरत कौर बादल ने राजस्थान के पहले मेगा फूड पार्क का उद्घाटन कहाँ किया? इसमें आपका आंसर होगा खाद्य प्रसंस्करण उद्योग केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने राजस्थान के अजमेर के रूपगढ़ गांव में राजस्थान के पहले मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने किसे अपने भ्रष्टाचार विरोधी इकाई के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है? इसमें आपका आंसर होगा बीसीसीआई यानी कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने राजस्थान के पूर्व डीजीपी अजीत सिंह को अपने भ्रष्टाचार विरोधी इकाई के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है। अजीत सिंह पूर्व दिल्ली पुलिस आयुक्त नीरज कुमार की जगह लेंगे।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने एटीजीएम यानी कि anti tank guided missile Nag का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ किया? इसमें आपका आंसर होगा, भारत ने एटीजीएम नाग का सफलतापूर्वक परीक्षण राजस्थान के जैसलमेर में पोखरण की फील्ड फायरिंग में किया। एटीजीएम नाग को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने विकसित किया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुहू बीच से गेटवे ऑफ इंडिया तक ओपन स्विमिंग में सैंतालीस किलोमीटर तैरकर पार करने वाली गौरवी सिंघवी का संबंध किस जगह से है? इसमें आपका आंसर है गौरवी सिंघवी उदयपुर से हैं। गौरवी सिंघवी ओपन स्विमिंग में देश की पहली महिला तैराक बनी है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्तौड़ जिले से प्राप्त प्रथम सदी का संस्कृत लिखित लेख कौन सा है? चित्तौड़ जिले से प्राप्त प्रथम सदी का संस्कृत लेख है घोसुंडी का लेख। इस संस्कृत लेख से हमें भगवान विष्णु की उपासना की जानकारी प्राप्त होती है। आपके और भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। फर्स्ट है, शिलालेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो वो आएगा एपिग्राफी। सेकंड क्वेश्चन आपका बनता है कि भारतीय इतिहास के अनुसार सबसे पहले किस राजा ने शिलालेख जारी करवाए थे? तो उसमें आपका आंसर होगा अशोक मौर्य। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में बहने वाली नदी, उपनदी जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, कौन सी है? इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान में बहने वाली उपनदी पार्वती नदी है जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। पार्वती नदी एमपी के सीहोर से निकलती है और बारां जिले के करियाहाट में से होती हुई राजस्थान में प्रवेश करती है। उसके बाद ये पालिया गाँव में चंबल में मिल जाती है, जो चंबल नदी है राजस्थान की, उसमें ये मिल जाती है। चंबल नदी उत्तर प्रदेश से होती हुई यमुना नदी में विलीन हो जाती है, जो आगे जाके बंगाल की खाड़ी में गिरती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह पेट्रोलियम कंपनी कौन सी है जिसके साथ बाड़मेर रिफाइनरी परियोजना की स्थापना के लिए समझौता हस्ताक्षर किए गए हैं? इसमें आपका आंसर होगा, वह पेट्रोलियम कंपनी है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनवरी में बाड़मेर रिफाइनरी परियोजना का शुभारंभ किया, इस जिसमें राजस्थान सरकार का इक्विटी शेयर 26% और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड का इक्विटी शेयर 74% होगा।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राज्य सरकार कौन सी है जिसने आपातकाल के दौरान हिरासत में रहे लोगों को लोकतंत्र के लड़ाकू का दर्जा प्रदान करने की घोषणा की है? इसमें आपका आंसर होगा, वह सरकार है राजस्थान सरकार, जिसने जो आपातकाल अवधि के दौरान जो भी बंदी बनाए गए उनको लोकतंत्र के लिए लड़ाकों का दर्जा प्रदान करने की घोषणा की है। यह फैसला वर्ष 1975-77 आपातकाल अवधि के दौरान आंतरिक सुरक्षा अधिनियम और भारतीय रक्षा अधिनियम के तहत हिरासत में रहे लोगों को सम्मान देने के लिए किया गया है। इस फैसले के बाद सम्मानित नागरिकों को 12,000 की मासिक पेंशन और 1200 का मासिक भत्ता प्रदान किया जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम राज्य कौन सा है जो अपने नागरिकों को हिंदी में ईमेल आईडी की सुविधा प्रदान करेगा? इसमें आपका आंसर है, भारत का वह प्रथम राज्य है राजस्थान, जो अपने नागरिकों को हिंदी में ईमेल आईडी की सुविधा प्रदान करेगा। राजस्थान कैबिनेट ने अपने नागरिकों को हिंदी में ईमेल आईडी की सुविधा प्रदान करने की घोषणा की है और राजस्थान सरकारी कर्मियों को जल्दी हिंदी में एक ईमेल आईडी प्रदान की जाएगी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार द्वारा प्रारंभ गुरु शिष्य कार्यक्रम का संबंध किससे है? इसमें आपका आंसर होगा, गुरु शिष्य कार्यक्रम का संबंध कॉलेज शिक्षा से है। राजस्थान सरकार के उच्च शिक्षा मंत्रालय द्वारा गुरु शिष्य नामक छात्र शिक्षक संवाद कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान दिवस कब मनाया गया? इसमें आपका आंसर होगा, राजस्थान दिवस 30 मार्च 2018 को मनाया गया। राजस्थान राज्य ने 30 मार्च 2018 को अपना अड़सठवां स्थापना दिवस मनाया है। इस अवसर पर राज्य में अनेक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला लेडीज स्पेशल रेलवे स्टेशन कौन सा बना है? इसमें आपका आंसर होगा, देश का पहला ladies special railway station Jaipur का गांधीनगर बना है, जिसे केवल महिलाएँ संभालेंगी। महिला कर्मचारियों को पूर्ण आत्मविश्वास से कार्य करने के लिए प्रशिक्षण दिया गया है। इस रेलवे स्टेशन पर 40 महिलाओं की टीम सभी तरह के काम चौबीसों घंटे करेंगी। इससे पहले मुंबई के माटुंगा को ऑल वुमेन स्टेशन बनाया गया था। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध ऊंट महोत्सव का बीकानेर में आयोजन कब किया गया? इसमें आपका आंसर होगा, प्रसिद्ध ऊंट महोत्सव बीकानेर में 13 जनवरी से 14 जनवरी 2018 तक आयोजित किया गया।
बीकानेर ऊँट महोत्सव ने अपने 25 साल पूरे कर लिए हैं। बीकानेर ऊँट महोत्सव वार्षिक मेला है जो इस रेगिस्तानी जहाज़ यानी कि ऊँटों को समर्पित है। यह महोत्सव हर साल जनवरी के महीने में मनाया जाता है। इसके अलावा राजस्थान में एक और ऊँट त्योहार है जो पुष्कर ऊँट मेला के नाम से प्रसिद्ध है। आमतौर पर इसे अक्टूबर और नवंबर के बीच मनाया जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाबार्ड ने राजस्थान के लिए कितने रुपए के वित्त पोषण की मंजूरी दी है? इसमें आपका आंसर होगा नाबार्ड यानी कि National Bank for Agriculture and Rural Development ने राजस्थान के लिए चौदह हजार छह सौ नब्बे करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस गाँव के लोग रोजाना कम से कम एक रुपया गाँव में स्थित प्राइमरी स्कूल के विकास के लिए गुल्लक में डालते हैं? इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले के बड़ी सादड़ी के देवदा गाँव के लोग इस तरह का कार्य कर रहे हैं जो उनके बच्चों के भविष्य को और भी बेहतर बनाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस गाँव में लड़कियों के लिए रात को कबड्डी टूर्नामेंट का आयोजन होता है? इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान के श्री गंगानगर जिले के रायसिंहपुर कस्बे से 12 किलोमीटर दूर स्थित है कुम्हार रावली गाँव। इस गाँव में लड़कियों के लिए रात को कबड्डी टूर्नामेंट का आयोजन होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र ने राजस्थान की किस यूनिवर्सिटी को योग विभाग खोलने की मंजूरी दे दी है? इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान की सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान को योग विभाग खोलने की मंजूरी दे दी गई है। और राजस्थान के साथ साथ पाँच और यूनिवर्सिटी भी हैं जिनको ये मान्यता मिल गई है। इनमें पहली है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी, दूसरी है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ केरल, तीसरी है विश्व भारती और चौथी है Indira Gandhi national tribal university और पांचवी है मणिपुर यूनिवर्सिटी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नैस्कॉम का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? इसमें आपका आंसर होगा नैस्कॉम का नया chairman Wipro board member Rishad Premji को नियुक्त किया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर भगवान आदिनाथ की मूल नायक प्रतिमा गर्भगृह में कहाँ स्थित है? इसमें आपका आंसर होगा हाड़ौती में खानपुर स्थित चांदखेड़ी में।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी की ओर से शैक्षिक गुणवत्ता के आकलन के लिए देश भर में किए गए नेशनल अचीवमेंट सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान के 33 जिलों में से कक्षा तीन, पाँच और आठ की कैटेगरी में कौन से जिले अव्वल रहे हैं? इसमें आपका आंसर है कक्षा तीन और पांचवी की कैटेगरी में झुंझुनू और आठवीं की कैटेगरी में नागौर अव्वल रहे हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की रक्षा के लिए अदम्य साहस का परिचय देने वाले राजस्थान के कोटा निवासी किस सीआरपीएफ कमांडेंट को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा कीर्ति चक्र प्रदान किया गया? इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान के कोटा निवासी चेतन चीता को राष्ट्रपति कोविंद द्वारा कीर्ति चक्र प्रदान किया गया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंगदान को बढ़ावा देने के लिए दैनिक भास्कर और हिंदुस्तान जिंक ने किस संयुक्त कैंपेन की शुरुआत की है? इसमें आपका आंसर होगा अंगदान महादान उपहार जिंदगी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का पहला सरकारी चिकित्सा संस्थान जिसमें सर्जिकल रोबोटिक्स प्रणाली का इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान का पहला सरकारी चिकित्सा संस्थान एम्स जोधपुर है, जहाँ सर्जिकल रोबोटिक प्रणाली का इस्तेमाल किया जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय चिकित्सा भौतिकी संगठन आईओएमपी की शिक्षा एवं स्वास्थ्य समिति के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? इसमें आपका आंसर होगा एसएमएस मेडिकल कॉलेज के रेडियोलॉजिक फिजिक्स विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर अरुण चौगले को नियुक्त किया गया है। डॉक्टर अरुण चौगले पहले भारतीय हैं जो इस आईओएमपी की शिक्षा एवं समिति के अध्यक्ष बने हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई राजस्थान स्टेट काउंसिल ने वर्ष 2018-19 के लिए किसे अपना नया चेयरमैन नियुक्त किया है? इसमें आपका आंसर होगा अनिल साबू को उन्होंने अपना चेयरमैन नियुक्त किया है और आनंद मिश्रा को वाइस चेयरमैन नियुक्त किया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान में जयपुर से बीकानेर के लिए एयर इंडिया किस योजना के तहत 25 मार्च से फ्लाइट शुरू करेगा? इसमें आपका आंसर होगा उड़ान योजना के तहत एयर इंडिया जयपुर से बीकानेर के लिए फ्लाइट शुरू करेगा।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान की किस कंपनी को दिल्ली में आयोजित एक समारोह में गवर्नेंस नाउ पीएसयू पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसमें आपका आंसर होगा Rajasthan electronics and instrument limited, reel को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्बल गुलाल के लिए राजस्थान का कौन सा गाँव विदेशों तक प्रसिद्ध है? इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान के उदयपुर ज़िले के आदिवासी इलाके का झिंडोली गाँव हर्बल गुलाल के लिए विदेशों तक प्रसिद्ध है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के रिक्त पड़े अध्यक्ष पद पर राजस्थान सरकार द्वारा किसे नियुक्ति दी गई है? इसमें आपका आंसर होगा इस पद के लिए retired IAS doctor Babulal Jatawat को नियुक्त किया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एडटेक रिव्यू अवार्ड्स 2018 में best industry academia interface award से किस यूनिवर्सिटी को सम्मानित किया गया है? इसमें आपका आंसर है भारतीय स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी बीएसडीयू जो कि जयपुर में है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ को सीधे दक्षिण भारत, मैसूर से जोड़ने वाली किस ट्रेन का उद्घाटन हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है? इसमें आपका आंसर है palace queen Humsafar express train. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मातृभाषा उन्नयन संस्थान द्वारा किस व्यक्ति को हिंदी के प्रचार प्रसार और हिंदी की महिमा कविता लिखे जाने के लिए भाषा सारथी सम्मान से सम्मानित किया गया है? इसमें आपका आंसर है जयपुर के रिखब चंद राका को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन सांस्कृतिक केंद्र श्री गेटेश्वर कला संस्थान की ओर से हर वर्ष की भांति इक्यावनवा भव्य संगीत समारोह कहाँ आयोजित किया गया? इसमें आपका आंसर है, यह समारोह जयपुर के ऐतिहासिक स्थल गैटोर की छतरियाँ के अति प्राचीन शिवालय श्री गेटेश्वर में आयोजित किया गया। यह समारोह तेरह फरवरी महाशिवरात्रि को आयोजित किया गया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिकी एयरफोर्स के chief of staff general David L Goldfein ने किस एयरफोर्स स्टेशन का दौरा किया है? इसमें आपका आंसर होगा जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान के अजमेर, अलवर लोकसभा क्षेत्र और मांगलगढ़ विधानसभा सीट पर संपन्न हुए उपचुनाव में कौन सी पार्टी विजय रही? इसमें आपका आंसर होगा कांग्रेस पार्टी विजय रही।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सावित्रीबाई फूले को समर्पित राष्ट्र स्तरीय एम्पावर्ड वुमेन अवार्ड के लिए राजस्थान जयपुर से किस महिला को चुना गया है? इसमें आपका आंसर होगा मैमूना नरगिस को। इस अवार्ड के लिए देश भर से पिचहत्तर महिलाओं को चुना गया है। मैमूना को यह अवार्ड कला के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्यों के लिए दिया जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में state crime record bureau SCRB द्वारा राजस्थान के 40 पुलिस जिलों में पुलिस के कामकाजों का मूल्यांकन कर वर्ष 2017 की एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक कौन से ज़िले की पुलिस अव्वल रही है? इसमें आपका आंसर है, कोटा ग्रामीण पुलिस पहले स्थान पर और कोटा शहर पुलिस दूसरे स्थान पर रही है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार की संस्था केंद्रीय सिंचाई एवं शक्ति मंडल ने सीबीआईपी 2018 अवार्ड के लिए राजस्थान की किस संस्था को सर्वश्रेष्ठ कार्यरत पावर ट्रांसमिशन यूटिलिटी चुना है? इसमें आपका आंसर है राजस्थान राज्य विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरपीएससी के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसमें आपका आंसर होगा आरपीएससी के नए चेयरमैन के रूप में डॉक्टर राधेश्याम गर्ग को नियुक्त किया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान भरतपुर ज़िले की कौन सी गौशाला देश की पहली गौशाला बनी है जिसमें भारतीय नस्ल के चवालीस हज़ार गोवंशीय पशु रहते हैं? इसमें आपका आंसर होगा माताजी गौशाला। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में उल्टा मंदिर कहाँ स्थित है? इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान में उल्टा मंदिर झालावाड़ ज़िले के रटलाई में स्थित है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला बहुजन साहित्य महोत्सव राजस्थान के किस शहर में आयोजित किया गया? इसमें आपका आंसर होगा राजस्थान के जयपुर में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृति युवा संगठन की ओर से आयोजित 22वें राजस्थान गौरव अवार्ड समारोह में किसे राजस्थान गौरव अवार्ड से सम्मानित किया गया है? इसमें आपका आंसर है डॉक्टर संजीव के शर्मा को। इन्हें यह अवार्ड हृदय रोग के चिकित्सा क्षेत्र में उत्कृष्ट सेवाओं के योगदान के लिए प्रदान किया गया है। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. साथ ही नोटिफिकेशन बेल का बटन भी ज़रूर दबाएँ ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुँचे। And good luck for your upcoming exams. अब आप हमें Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे दिया हुआ है। Thank you guys, thank you so much.